एक गाँव में टुनटुनी और झटका नाम के लड़का लड़की अपने माता पिता मोटू और पतलू के साथ रहा करते थे। मोटू एक ढाबा चलाया करता था, जबकि मोटू की पत्नी पतलू एक हाउसवाइफ थी। वो घर में रहा करती और घर के काम करती। एक सुबह,
अरे भैया, तुम यहाँ पर बैठे क्या कर रहे हो? चलो ना, हम बाहर खेलने चलते हैं।
अरे टुनटुनी, ये देखो मैंने कागज़ की कश्तियाँ बनाई हैं। ये बड़ी वाली मेरी और छोटी वाली तुम्हारी है। चलो बाहर चलते हैं और इन्हें पानी में चलाएंगे, बहुत मज़ा आएगा।
अरे वाह भाई, मुझे तो कश्ती चलाने का बहुत शौक है, मुझे तो बहुत अच्छा लगता है।
हाँ ठीक है, इसलिए तो मैंने दो बनाई है। चलो माँ से इजाज़त लेते हैं और फिर बाहर जाकर पानी में हम ये कश्ती चलाएंगे। हमें आज बहुत मज़ा आने वाला है। माँ, हम दोनों ये कश्ती चलाने बाहर जाएं।
ठीक है बेटा, घर के सामने खेलते रहना। ये घर के पीछे जो नाला है ना, उस नाले के पास बिल्कुल मत जाना। तुम लोगों को पता है ना कि वो बहुत गहरा है और बहुत से बच्चे वहाँ पर डूब चुके हैं।
अरे माँ, चिंता मत करो, मैं अपना और टुनटुनी का ख्याल रखूँगा और हम दोनों जल्दी वापस आएंगे। ये कहकर वो दोनों खेलने चले जाते हैं।
अरे भैया, यहाँ पर तो पानी है ही नहीं, बारिश का पानी सूख गया, अब हम कैसे खेलेंगे?
अच्छा चलो हम साथ वाली नदी में जाते हैं, तुम माँ को कुछ मत बताना, जल्दी जल्दी कश्ती चलाकर खेलकर हम वापस आ जाएंगे, पता नहीं चलेगा। उसके बाद वो दोनों बच्चे कश्ती चलाने के लिए नदी पर चले आते हैं। जो ही वो पानी में कश्ती छोड़ते हैं, कश्ती डूबने लगती है। कश्ती के पीछे घसीटा भी जाने लगता है, लेकिन वो फिसल कर गिर जाता है और पानी में डूबने लगता है। दूसरी तरफ मोटू बहुत बुरे तरीके से चिल्ला रही थी, वो बहुत ज़्यादा डर जाती है। ये सब कुछ एक पुलिस वाला देख लेता है और वो जल्दी जल्दी आकर घसीटा को उस नाले से बाहर निकालता है और उन दोनों को घर ले जाता है।
भाभी जी, आपको पता नहीं है घर के पीछे वाले नाला कितना ख़तरनाक है, वहाँ पर कितने बच्चे डूब चुके हैं। आपने बच्चों को वहाँ खेलने के लिए भेज दिया। अभी ये घसीटा डूबने वाला था, वो तो मैंने देख लिया और इसे वक्त पर बचा लिया।
अरे भाई साहब, मैंने तो दोनों बच्चों को मना किया था कि घर के पीछे वाली नदी में मत जाना, लेकिन ये मेरी कहाँ सुनते हैं। तुम दोनों के पापा आ जाए, मैं उनसे बात करूँगी। और भैया, आपका बहुत बहुत धन्यवाद कि आपने मेरे बेटे की जान बचाई, वरना मैं इसे खो देती।
शाम को जब मोटू घर वापस आता है तो पतलू उसे सारी बात बता देती है।
बच्चों, जब तुम्हारी माँ ने तुम्हें मना किया था कि उस नदी में नहीं खेलने जाना, तो फिर तुम दोनों वहाँ पर क्या करने गए थे? और घसीटा, तुम खुद तो गई और छोटी बहन को भी ले गए, और तुम खुद मरते मरते बच्चे हो, अगर तुम्हें कुछ हो जाता या फिर तुम डूब जाते तो क्या होता?
सॉरी पापा, मुझसे गलती हो गई। मैं समझ गया कि माँ बाप अगर किसी चीज़ से मना करे तो उसमें औलाद की भलाई होती है। मैं आज के बाद ऐसा कोई काम नहीं करूँगा जिससे आप या फिर माँ मुझे मना करेगी। और फिर मोटू दोनों बच्चों को माफ़ कर देता है।